हेलो बच्चों कैसे हो आप सब लोग यार आय होप की कोविड नाइन्टीन के टाइम पर आप सब बहुत हेल्दी हो घर में ही रह रहे हो और सारी गाइडलाइन्स को फॉलो कर रहे हो ठीके ना पिछली बार जो है हमने एलडॉल हेलो फॉर्म और कैनिजारो को रिवाइस कर ल क्लाइजन, रिफोर्मेट्स की, बेंजिल, बेंजाईलीक, पिनोकोल, पिनोकोल, इनको रिवाइस करने वाले हैं अब भी मेरे को याद है 2016 में बहुत आसान सा क्वेश्चन जही एडवांस के एक्जाम में आय था बेंजिल, बेंजाईलीक से ठीक है 2018 में एक क्वेश्चन इसलिए होती है क्योंकि हम समझने की कोशिश नहीं करते हैं लोगवाग हर चीज को रटना शुरू कर देते हैं मेकिनिजम पे ध्यान नहीं देते हैं हम रिविजेन सिरीज में भी मेक्निजम पे ध्यान देते हैं टीक है, तो मैं तो केमिस्ट्री पढ़ाता हूं IIT Bombay से graduate हूँ, काफी सालों का experience और हजारों बच्चे या तो डॉक्टर की बनने के पढ़ाई कर रहे हैं किसी government medical college से या फिर वो लोग किसी IIT या NIT में अभी पढ़ रहे हैं फिजिक्स अगर आपको पढ़नी है, आपको revision करना है या आपको पूरी पूरी पढ़नी है तो सारांज गुपता सर फिजिक्स पढ़ाते हैं, बच्चे इनके ऐसे दिवान हैं ना, सही बता रहा हूँ है इतने खतरनाक वाले reviews आते हैं, फिजिक्स की पूरी revision सीरीज है, description में आपको link मिल जाएगा आप एक-एक revision सीरीज की जब comments पढ़के देखोगे आपको रगया कि physics वही जो दीवाना बना दे सर ने 6 साल तक offline Allen के अंदर star batches, top batches पढ़ा है, उसका experience है पिछले 3-4 साल से इसरल के माध्यम से 1000 बच्चों को पढ़ा रहे हैं, खुद की All India Rank 41 थी IIT में इससे बड़ी बात क्या हो सकती है, All India Rank 71 थी J.I.Mains में, All India Rank 4 थी National Science Olympiad में तो बहुत highly qualified, one of the highest ranked physics teacher है, अभी पूरे इंडिया में जो कहीं भी पढ़ा रहे हैं Math अगर आपको पढ़नी है, आप इसरल की आप इंस्टॉल कर सकते हैं, आपको आप इहां से इंस्टॉल कर लेना, उपर क्लिक करके N.K. गुपता सर पढ़ा रहे हैं जो पिछले 30 साल से, ध्यान रखना, पिछले 30 साल से कोटा के अंदर, हाँ वही कोटा को तो सब जानते ही हैं दो लाग से उपर बच्चों को पढ़ा चुके हैं, उनके पढ़ाए हुए कम से कम भी 300 से 400 बच्चों की अंडर 100 के rank आई है, चाहे वो जेई हो, नीट हो नीट वाले स्टुइंट्स को मेंटर करते थे, क्योंकि एलन करिया इंसिट्यूट में 10 साल तक वो वाइस प्रसिडेंट और अकैडमिक हेड थे, ठीक है, तो इतने बच्चों की टॉप 100, टॉप 10 में 30 से जादा rank आई हुई हैं, उनके mentor के हुए बच्चों की तो एसी फेकल्टी से आपको पढ़ने का मौका मिल रहा है सिर्फ इसरल में, यह इंडिया की बेस्ट अकैडमिक टीम है, जो actually में offline में 4K rank लाके, फिर online में आई है, ताकि अब जो चीज हमने इतने सालों में 3 लाख बच्चों को पढ़ा मिला, जुला के जो हमने पढ़ा है उनसे जो चीज सीखी, वो आप तक डिलिवर कर पाए, ठीक है, साथ में पूरी इसरल की जो एक specific चीज होती है mentorship, उसके लिए अरपित महिश्वरी सर है, वो इसरल के chief advisor है, वो बच्चों की जर्नी कैसी हो, अरपित सर की online rank 2 थी, IIT में, online rank 7 थी में में और Indian Physics Olympiard के gold medalist भी वो रह चुके हैं, तो यार इससे better team आपको कहीं नहीं मिलेगी, फिर से एक वर आप app install कर लीजेगा, और हम अपना lecture अब चालू करते हैं, क्लाइजन कंडनसेशन, ठीक है, क्लाइजन कंडनसेशन में क्या होता है, कि हम esters लेते हैं, और reaction कौन सा होता है, SNAE, SNAE reaction आप सबको पता ही है, nucleophilic substitution via addition elimination, कैसे होता है, क्या होता है, चलो देखते हैं, आपके वास ये एक ester है, उसके आप RO- का reaction करवाते हो, RO- ही क्यों लेते हैं, इसका सवाल आपके मन में उठना चाहिए, कि कुछ और क्यों नहीं, अभी बताऊँगा, RO- ही क्यों लेते हैं, जब हम ये reaction करवाते हैं, और साथ में ध्यान रखना, हमने दो molecule लिये हैं, यार इसका mechanism है ना, काफी मिलता जुलता है, अल्डॉल, हेलोफॉर्म और कैनिजारों से, खासकर, अल्डॉल और कैनिजारों के तो almost काफी similar है, ठीके जब हम ये reaction करते हैं, तो हमारे को product मिल जाता है, बीटा कीटो एस्टर, क्या मिल जाता है, बीटा कीटो एस्टर, सर ये कैसे होता है, क्या होता है, चलो mechanism समझते हैं, CS3COOR है, जब मैं इस पे RO- का reaction करवाँगा, तो सबसे पहले क्या होगा, जब दिमाग लगाना अभी, सबसे पहले होगा हमेशा की तरह कि ये O- वहाँ पे जाएगा, जहां पे सबसे जादा delta positive है, सर सबसे आदा delta positive कहा है, यहाँ पर है, वो यहाँ जाएगा, attack करेगा, यह O- minus बाहर चल जाएगा, finally अपना product बन जाएगा, CS3COOR, सर, मैं बलूँगा, हाँ, reactant और product तो सेम ही है, यही पे तो सारी गड़बड हो जाती है, reaction को लगता है कि यार कुछ हुआ ही नहीं था, जिसके साथ शुरू किया, उसी के साथ end up कर दिया, तो यह तो possible नहीं है, और reaction जो भी है, वो collision के तुरू होता है, तो एक case यह भी होता है, कि इस बार हम क्या करते हैं, न्यूक्लियोफाइल की तरह से behave ना करके, हम एक काम करते हैं, कि हम यहां से जो एक alpha hydrogen है, उसको खा जाते हैं, alpha hydrogen को कैसे खा सकते हैं, carbon hydrogen का तो sigma 1 काफी strong होता है, और आप carbon पे negative charge देनी की बात करे हो, मैं एकदम सही बात करा हूँ, क्यों? क्योंकि यह जो carbon का negative charge है, वो इस oxygen के साथ resonance में है, तो आएगा तो carbon पे negative, पर वो resonance stabilized है, तो इसलिए एक छोट इसी probability होती है, कि यह reaction इस रस्ते पे आगे चला जाए, चलो अब यह reaction यहां पे पहुंच गया, हमको क्या पता है, कि हमने दो molecule लिए थे, एक molecule तो CH2-COOR बन गया, दूसरा molecule क्या होगा, CH3-COOR, अब यह जो CH2- है, यह भाई साब को इस वाले molecule के carbon पे delta प्लस दिखेगा, बहुँ शांदार तरीके से, तो यह क्या करेगा, आएगा, पिच्छू से attack मार देगा, oxygen का bond खुल जाएगा, कुछ इस तरीके से reaction हो जाएगा, अब जब यह नीचे आएगा, negative charge, सर नीचे क्यों आएगा, क्योंकि हम neutral species को जबरदस्ती negatively charged बना रहे हो, oxygen यह बरदाश नहीं करेगा, वो तो बहुँ लेगा, मैं double bond के साथ ही सुखी था, आपने मेरे को दुखी कर दिया, तो वो अपने charge को नीचे डालेगा, जैसे इसने charge को नीचे डाला, इस बार यह OR बाहर चला जाएगा, क्योंकि we are getting a different product, हमको क्या मिल रहा है, एक अलग product मिल रहा है, तो हमार पास इधर से आरो माइनस बाहर हो जाएगा, and we'll get our final product, which is beta keto ester, यह क्या है, beta keto ester है, आया समझ में, पक्का, चले आगे, चले, तो मानलो कुछ ऐसा reaction हो रहा है, इस case में क्या होगा, कि यहाँ पे intramolecular reaction हो जाएगा, क्या हो जाएगा, intramolecular reaction, यहाँ पे क्या होगा, intramolecular जो अपना reaction है, वो यहाँ पे हो जाएगा, अब क्योंकि intramolecular reaction हो रहा है, तो एक six-membered ring बनेगी, और जब भी यह intramolecular reaction होता है और एक cyclic ring बनती है तो नाम बदल जाता है क्लाइजन की जगे नाम हो जाता है Dickman's reaction, ठीक है? क्या नाम हो जाता है? Dickman's reaction इसका नाम हो जाता है तो यह एक अलग name reaction हो गया कभी इसमें confuse मत हो ना बस यहाँ पर क्या बन रहा है? cyclic beta keto ester बन रहा है यह beta position है तो यहाँ पर this is a cyclic compound तो यह क्या बन गया? cyclic beta keto ester यहाँ पर बन गया तो दो चीज अभी तक अपन ने देख ली क्लाइजन and बोलो Dickman's reaction चलिए बहुत बढ़िया अगला आता है perkin condensation हम C6H5CHO लेते हैं मतलब benzaldehyde लेते हैं और साथ में यह anhydride ले ले लेते हैं यह क्या है? एनhydride यह नॉमेंक्लेचर ने आपको देखो थोड़ा बहुत पता होना चीए और हम reaction किस के साथ कराते हैं? CS3COO- के साथ अब क्या होगा? यह negative charge species है मानेगी तो है नहीं कहीं नहीं तो जाके attack करेगी चलिए मानके चलते हैं कि इस carbon पर attack हो रहा है क्योंकि इस पर भी delta plus है इस carbon पर भी delta plus है ठीक है? यह दोनों पर delta plus है मान लिजिए मैं इसको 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 react करवा रहा हूँ इसको react करवाने के लिए oxygen पर negative charge आएगा भी ऐसा कुछ बनेगा ना C6H5 यहाँ पर C पर O- और इसको हम एक बड़ा group बोल देदा है तो इसको हम अभी के लिए M लिख लेते हैं तो यहाँ पर M लग गया, अब यह जब नीचे आएगा, तो यह तो यह बाहर निकले याई, यह बाहर निकले, यहाँ पर क्या है, कि बेंजीन रिंग बाहर निकलेगी नहीं, क्यों, क्योंकि उसमें और उसके कार्बन में double bond character है, double bond character होने के कारण, यहाँ पर partial double bond होने के तो यह bond तूटेगा ही नहीं, तो reaction reversible हो जाएगी, M ने attack किया था, M वापिस से बाहर निकल जाएगा, मतलब कोई भी, आप ऐसा बोल सकते हैं न, nutshell में, कोई reaction नहीं हो रहा, तो यह वाला attack तो निश्फल हो गया, यह वाला attack बेकार हो गया, इस पर हम कुछ नहीं करा सकते, अ आप जब हम इसके delta plus पर attack कराएंगे, जब हम इसके delta plus पर attack कराएंगे, तो यह bond तूटेगा, यह bond तूटेगा, तो बाहर क्या निकलेगा, CH3C double bond O minus, तो जिससे attack कराया था, exactly जिससे attack कराया था, वो ही बाहर निकल गया, तो जैसे अभी कलाईजन के समया पर हालत हुई थी, exact same हालत हो गई, तो यहां से आपको एक pattern समझ में आ रहा है, जो group बाहर निकलना होता है, उसी को आप negative charge देके reaction करवालो, क्या करवालो, उसी को negative charge देके reaction करवालो, लोगों को लगते हैं, यह negative charge कहा है, भाईया, सोडिया में तो वो तो plus one में ही रहेगा, तो वो किस में रहेग आपको बाजू में एक alpha hydrogen दिख रहा है, और जब भी हमको alpha hydrogen दिखता है, तो हमको पता है कि अब edge को वहां से abstract कर लिया जाएगा, यहां पे तो heat भी दे रखी है, तो this महाशे, this महानुभाव will work as a base, यह base की तरह से काम करेगा, किस की तरह से काम करेगा, base की तरीके से, तो यह इस से यहां पे abstract कर लेगा, तो यहां पे इसको 2 कर देते हैं, यहां पे minus आएगा, जैसे इस पे minus आएगा, तो फिर यह इस पे जाके attack कर देगा, क्या कर देगा, और यह group यहां से अलग हो जाएगा, तो हमार पास देखो क्या क्या बना, हमार पास एक तो बन गया, हमार पा अपना आजाएगा, यहाँ पे OH, क्या आजाएगा यहाँ पे, यहाँ पे अपना आजाएगा OH, और जैसे यहाँ पे H आएगा, मतलब यहाँ पे, sorry, OH तो इदर है, यह तो अपना, कुछ इस तरीके से हो जाएगा, C double bond O, मतलब OH तो आएगा ही सही, और यह OH, अब यहाँ पे म बिल्लो से एच बना रहे हैं यह पानी बनके यहां से बाहर निकल जाएंगे जैसे यह पानी बनके यहां से बाहर निकलेंगे तो इसको हटाओ इसको भी अटाओ यहां से पानी बन जेके बाहर निकलेंगे और यहां पर आ जाएगा डबल वांड तो अपना क्या बन गया सी ओ लिवर डोनट, डंकिन डोनट, भाई साब, फील आ जाती थी, तो एक cinnamon डोनट होता है, cinnamon का डोनट होता है, सबसे पहले, ये सबसे एक basic flavor वाला डोनट होता है, तो उसमें जो compound use होता है, cinnamon, उसमें भी इस compound की काफी utility होती है, ये क्या है, ये cinnamic acid है, what is this, this is cinnamic acid, ये आपको या acetic acid भी मिल जाएगा, समझ भाया, perkin condensation में हम क्या कराते हैं, perkin condensation में benzyldehyde और anhydride का reaction हो रहा है, यहाँ पर एक E भी आएगा, benzyldehyde और anhydride का reaction हो रहा है, सबसे पहले step में हमने उसको acetic acid का जो anion है, उसके साथ react करवाया, फिर second step में हमने H plus H2O heat दे दिया, H plus H2O क्य क्योंकि initially आपके वाद CH3COO- बना होगा, उस बेचारे को भी तो H देना है, तो वो H कहां से लएगा, इधर से H लेके आजाएगा, ठीक है, चलिए, बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं, अगला reaction जो हम देखने वाले है, reformats की reaction है, सब कुछ देखो, यहाँ पर same same ही है, benzylde हैड के साथ, हम इस बार कुछ अलग reaction करवा रहे हैं, और हम यहाँ पर क्या ले रहे है, रिएजेंट, जेडन ले रहे है, सबसे बेले हम क्या ले रहे है, zinc, zinc का काम क्या होता है, zinc metal है, metal का काम जो लोग शुरुआत से revision करते आ रहे हैं, अब उनके लिए यह चुटकी बजा आने वाला खेल हो गया है, metal का काम होता है, electron का काम होता है, तो यह यहां से electron देगा, अब यह electron डोल रहे हैं, कहां जाओं, कहां जाओं, फिर से यह दिखेंगे यार, कहां जाया जाया, यहां पे भी delta plus, यहां पे भी delta plus, अगर मान लो, यह वाले electron इधर चल जाते हैं, यह व आ गया ठीक है अब क्या किया जाए आप कुछ नहीं कर सकते है ना यह कार्बन का नेगेटिव ठीक है थोड़ा सा स्टेबल है पर अगर मान लो गलती से यह इलेक्ट्रॉन इस कार्बन पर चले जाए यहां पर नेगेटिव आ जाए और यह बियार पर भी नेगेटिव आ आएंगे ठीक है अभी मेकानिजम में भी हम देख लेंगे डिटेल में क्योंकि यहां पर जो एनायन बनेगा वो रेजर स्टेबिलाइजड बनेगा फाइनली इसका जो प्रोड़क्ट बनता है वो पिएच सीएच डवल बॉंड सीएच ती ओएच बन जाता है सिनामिक एसिड जो हमने पिछली बार देखा था तो इसका मेकानिजम फटावर्ड से देख लेता है जैन ने अपने इलेक्टरॉन्स दिये यहां पर जैन बियार बन गया क्योंकि यहां पर नेगेटिव चार्ज है इधर भी नेगेटिव चार्ज है तो जैन पर टू प्लस आया क्योंकि व double bond बना देगा और बन जाएगा pH, CH, double bond CH, COOH which is ceramic acid important compound है आया समझ में काफी easy है बहुत आराम से आपकी ये चीज हो जाएगी चलिए अगला ये बहुत important है this is very important benzyl benzylic rearrangement या फिर benzylic acid rearrangement भी इसको बुला जाता है क्या हो रहा है कैसे हो रहा है चलू देखते हैं देखो आप क्या करते हो base catalyze reaction करवाते हो किसका 1-2 die ketones का जिससे की एक salt बनता है 2 hydroxy carboxylic acid का इसको benzylic acid rearrangement बोला जाता है और ये जो reaction है ये mostly cases में उन पे applicable है जब aryle group present होते हैं दोनों carbonil carbon पे सर ये कौन सी भाषा है इतनी बड़ी बड़ी भाषा आप क्यों लिखते हो तो चलो reaction से समझ लो मिरको क्या है कि ये कौन से group है सर कार्बनिल इनके साथ कौन attached है सर aryle groups तो मैंने क्या बुला था कि reaction किस पे होता है जहां पे कार्बनिल compound के राद aryle group attached है ठीक है और ये कौन से group है डाय कीटो क्यों क्यों क्योंकि यहां पे दो कार्बनिल groups है तो इसको बुला जाता है बेंजल आप इस पे attack करवाते हो OH- का अब OH- का क्या काम है जहां जाएगा जहां पे electron density कम है मतलब partial positive charge है तो इस पे partial positive है तो आएगा attack करेगा attack करेगा तो finally ये compound बन जाएगा हम इसको H- प्लस भी देते है तो चलो इसका mechanism देख लेते है पर आपको समझ में आ रहे है न यार हर बार होता क्या है ये यहां पे गया ठीक है अब देखते हैं क्या स्तिती बनती है सो हमारे पास ये है हम इस पर OH- का attack कराएंगे वो इधर attack कर देगा ये species बनेगी अब ये तो बोलेगा कि भाई साब मैं तो नीचे आऊँगा मैं कुछ नहीं जानता तो या तो आप OH को बाहर निकाल दो तो जहां से चलो गया था महीं से हो जाएगा तो ऐसा तो हम कर नहीं सकते reaction को reversible थोड़ी ना बनाना है वो वाली theory तो आपको बता ही है कि collision based होता है तो एक case ऐसा भी आएगा जब ये pH यहां से उठके इधर वाले carbon पर attack कर देगा basically जब ये नीचे जाएगा तो ये bond break होगा pH पर minus आएगा pH माइनस आते ही carbon की दुनिया में हाहा कार मत जाएगा क्यों? pH पर minus carbon पर minus आगया जबकि यहां पर पूरा साक्षा तीन-तीन oxygen बैठ हो है आप सोच के देखो तीन oxygen होने के बावजूद अगर किसी पर negative charge आजाए carbon पर तो बहुत नाइंसाफे है क्यों? समझ रहे हो? आया? तो ये pH माइनस क्या करेगा? जहां पर इसको dendleta positive देखेगा उदर attack तो अपने ही molecule के दूसरे C double bond O वाले carbon पर attack कर देगा क्या species बनेगी भई? यहां पर species बनेगी यह O minus इदर से यह ले लेगा H plus तो हमार परस क्या species बनी? हमार परस इदर से species बन गई कुछ ऐसी अच्छा अब आप यह बुछोगा कि सर इदर वाले O minus ने इससे H plus क्यो लिया? क्योंकि जब इदर O minus बना तो यहां पर equivalent RS बने क्या बन रहा था? equivalent RS यहां पर तो विचारा resonance ही नहीं हो रहा था तो इस oxygen के negative से इदर वाले oxygen पर negative चार्ट जदा stable है हर चीज का reason होता है रटना नहीं है तो यह अपना compound बना इसके बाद आप क्या करो? इस पर H plus दे दो तो finally you will get benzylic acid तो आपने क्या कर लिया? benzyl से benzylic acid बना लिया एक काफ़ सिंपल सा सवाल 2016 के advanced के paper में है था जब हम अलग से questions करेंगे तो उसमें यह वाले question को जरूर से include कर लूँगा पर this is a very important reaction बार बार अपनी शकल दिखाता रहता है ठीक है? So this is benzyl benzylic rearrangement आगे चलते हैं अगर हम देखेंगे पीना कोल, पीना कोलोन rearrangement क्या देखेंगे मगला? पीना कोल, पीना कोलोन rearrangement चलो इसको चालो करते हैं तो देखो इसमें हम क्या करते हैं? पीना कोल लेते हैं पीना कोल कैसे दिखता है? कुछ ऐसा दिखता है इसके reaction हम कराते हैं acid के साथ और साथ में हम heat भी करते हैं, acid का काम क्या होता है यह सबको पता है, h plus देना यह क्या देगा, h plus, अब h plus के वास क्या नहीं है, electrons, तो वो किसकी तलाश में मारा मारा भटकता फिरेगा, इदर से उदर हर जगे जाएगा, क्या मांगने electron देदवाबा electron देदवाबा, तो कौन उसको electron देगा, जिसके पास electron बहुत सारे है, oxygen है दो-दो, तो यहाँ पे आएगा, electron मांगेगा, electron मांगने के बाद जैसे ही वो electron मांगेगा, इसका भी अपन mechanism मी देखेंगे, तो कुछ-कुछ reactions होंगी, carbocatine बनेगा, आपको बता है कि carbocatine जब बनता है, और rearrange होनी की possibility होती है, तो rearrangement भी होता है उसके बाद जो final product बनेगा, वो बनेगा यह, जिसको हम बोलता है पीना कोलोन, क्या बोलता है, पीना कोलोन तो क्या बन गया, पीना कॉल से पीना कोलोन इसलिए बोलता है, पीना कोल, पीना कोलोन rearrangement, ठीक है, तो इसका mechanism देखे, मैंने आपको बता ही था, H+, है, इसकी बास जाएगा this is a very good living group, VLG है यह, छोड़के बाहर भाग जाएगा, तो इधर carbocatine बन जाएगा, carbocatine बना, ठीक है, यह इस reaction का rate determining step भी है, क्योंकि carbocatine बनना, मतलब आप carbon को 4 species में convert मार रहे हो और 4 species बनना, carbon को बिलकुल नहीं पसंद, इसलिए this will act as an RDS, यह rate determining step भी यहाँ पे होगा, जैसे यह carbon इधर आया, P+, इसको पता है, अगर मैं किसी तरह से यहाँ पहुंच जाओ तो यह oxygen के जो lone pair है वो मेरे को एक coordinate bond बना के satisfy कर देंगे और carbocatine rearrangement में 1, 2 shift होता है तो हम यहाँ पे एक methyl को shift करा देंगे, ठीक है, यह वाला methyl इधर चला जाएगा, यह जो methyl एट उटके इधर चला जाएगा, 1, 2 methyl shift हो जाएगा, और हमको मिलेगा यह वाली species, इस वाली species में फिर जो oxygen है, वो lone pair डोनेट कर देगा जैसे इसने lone pair डोनेट करें तो यहाँ पे आजाएगा, double bond, यह प्लस चार्ज इधर से हटके किदर आजाएगा, प्लस पे oxygen पे प्लस रखो कि hydrogen पे sir, obviously, आप hydrogen पे प्लस रखो, तो यह hydrogen दिर से चला जाएगा बाहर H प्लस बनके निकल जाएगा जो आपको यहाँ पे दिख रहा है, आया समझ में कि हम क्या करते हैं, कैसे होता है, बहुत standard चीज है, इतनी बार कर चुक है organic में बार बार same ही चीज repeat होती रहती है, एक बार अपने basics अपने foods ली ना, तो फिर देखो क्या हम मचाने वाले हैं, ठीक है ना क्या बन जाएगा हम पास, यह species बन जाए की, ठीक है, कुछ बच्चे जो name reaction दे रहे हैं जो देख रहे हैं है वाला lecture और चुरुआत को skip करके आए, उनको बता देता हूँ कि यह पूरी list नहीं है name reaction की, जो तीन बहुत important होते है Eldol, Kenizarro और Hello Form नी तो लोग फिर इलजाम लगाने लग जाते हैं कि आपने पूरा नहीं बताया है, यह पूरा बताया है और भी बाकिज जो name reactions होते हैं woods reaction, coal wave, वो सब अपने अपने chapters में हैं कोई hydrocarbon में, alcohol में, ether में, phenol में hello alcan, hello arena में सब अपनी अपनी जगे पर हैं cover पूरा किया गया है, इसलिए हमेशा बोलता हूँ पूरी organic chemistry की revision series देखनी है वो आपको description में link मिल जाएगा वहाँ से जाके आप लोग देख लीजिएगा क्या बन गया हमारा पीना कोलोन सीखने की सबसे major बात क्या है कि carbo cation intermediate है और उसमें फिर rearrangement होगा अब इस particular reaction का migratory order होता है कि वही कौन सा group shift होएगा ये एकदम strictly follow किया जाता है हर बार ऐसा ही होगा without any other consideration कोई exception नहीं है अगर hydrogen के पास ताकत है hydrogen available है 1-2 shift मारने के लिए तो पहले hydrogen ही shift होगा फिर phenyl होगा फिर 3 degree, फिर 2 degree, फिर 1 degree आया समझ की नहीं आया सबसे बिला hydrogen, फिर phenyl, फिर 3 degree, फिर 2 degree फिर 1 degree ये बहुत important है आपको this you have to learn ऐसा क्यों होता है उसकी बहुत सारी details है बहुत सारे factors है उनमें यहां नहीं जाएंगे ठीक है पर H more than pH more than 3 degree more than 2 degree more than 1 degree ये migratory order होता है कुछ एक अच्छे question कर लेता है जब हम इसमें करेंगे reaction को और जब हम H plus देंगे तो carbogatine किदर बनेगा ये आप दोनों तरफ से सोच सकते हो ये OH पे थोड़ा सा delta negative जादा होगा क्योंकि इन दोनों का plus I लगा है वो बात एक ही पड़ती है किसी भी तरीके से सोच लो तो पहले इधर plus बनेगा फिर इधर जो hydrogen है वो shift हो जाएगा तो वो shift होके किदर चला जाएगा इधर चला जाएगा और ये plus chart shift होके किदर आ जाएगा किछ ऐसा दिखेगा ये finally है न इसको अटाते हैं यहां से ताकि आपको यह याद रहे और फिर ये अपना oxygen जो है loan pair इधर देके double bond बना लेगा H plus यहां से बाहर हो जाएगा finally we will get this compound एक और बहुत अच्छा question करते हैं इसमें एक अच्छी बात यह है कि अब confusion हमारे पास यह है कि हम positive charge को किदर डालें अगर मानलो यहां पे यह pH नहीं होता और CH3 होता तो भी जो positive charge है न वो इसके पास ही आता भाई अभी इस वाले हमारे case में तो किया है कि यहां पे positive charge आएगा तो वो दो लोगों के साथ resonance कर सकता है दो pH के साथ तो यहां पे positive charge ज़्यादा stable है तो positive charge यहीं पे बनेगा पर अगर मानलो यहां पे मैं pH की जगे CH3 लगा देता तो वो भी positive charge इधर ही बनता ऐसा क्यों सर क्योंकि हमको finally यह वाला bond break करने है यह वाला bond break करने है दोनों case में जो isotopes के साथ higher isotopes के साथ जो bond होता है carbon का चाहे वो CD bond की बात करें चाहे CO18 bond की बात करें यह stronger होते हैं क्योंकि bond strength ज़्यादा होती है higher वाले isotopes के साथ तो हमारे को तो oxygen पे plus किसको देना पड़ेगा इसी को H plus देना पड़ेगा यही जाएगा इसका break होना easier है तो positive charge इधर बना ठीक है positive charge क्या बना इधर बना positive charge ठीक है यह इधर से गया हमारे को क्या पता है strict migratory order में pH CH3 से पहले आता है इधर यह CS3 और double bond O 18 यहाँ पे बने का ठीक है clear हुआ आ रहे है समझ में चलिए बहुत ही बढ़िया तो आपसे किस तरह से पूछे जा सकते हैं this is a multiple correct option question आपसे बोला गया है कि product form जो है यह तो मैंने अल्वड़ी mark कर रखा है answer कि उसमें du 3 है du मतलब double bond या unsaturation spiro compound है bicyclo compound है carbonal compound है आपको more than one correct के रूप में इसको देखना है तो जो हम इसको कराएंगे तो सबसे पहले जो अपना h plus है h plus किदर जाएगा इस वाले oh h पे जाएगा दोनों position identical है किदर भी जा सकता है तो इधर plus charge जाएगा इधर वाले plus charge को रोकने के लिए इस वाले plus charge को इधर shift मारने के लिए ये ring क्या करेगी expand कर लेगी ring expand करेगी तो हमारा पस कैसा final compound क्या बनेगा ये बनेगा तो इसमें क्या है ये spiral linkage है जिसको मैंने blue से mark कर दिया है और एक ring 5 member है एक ring 4 member है और ये carbonial compound भी है DO कितना है एक इस ring का एक इस ring का और एक इस double bond O का तो DO 3 है ये सही है spiral compound है ये भी सही है bicycle नहीं है bicycle क्या होता है जिसमें जो जुडाव होता है वो कुछ इस तरीके से होता है दो carbon से जुड़े होते है single carbon से जुड़े होते है तो spiral ठीक है और carbonial compound तो है ही सही आ रहे है की नहीं आ रहे है बात सहुझ में है ना तो यार देखो हम बहुत दिल लगा के organic का revision कर रहे है आपको ये chapter भी अब देखो खतम हो गया आप e-sarlal के app जब install करेंगे तो वहाँ पर आपको carbonial compound में ये सारी चीज़े दिखेगी जो हमने carbonial compound पढ़ा उसके बाद जो हमने eldol, canizar, hello form पढ़ा और आज ये जो name reaction का revision lecture कर रहे है ये आपको carbonial compound के नाम से मिलेगा तो आप J.E.Main previous year के test बिलकुल दें और J.E.Main previous year प्रिवेस year भी करने है अगर आप previous year नहीं कर रहे है जो बच्चे चाहे वो neat के हो चाहे वो जही के हो बिना previous year के एक feel खतम हो जाती है एक examination हमसे चाहा क्या रहा है एक actual simulation होने से रह जाता है previous year e-serial के app में lifetime free होते हैं वो आपको हमेशा मिलेंगे वहाँ पे तो आप जाके attempt कर सकते हैं पिछले साल के papers भी है तो इस chapter के related चाहे test देना हो चाहे सवाल attempt करना हो चाहे previous year करना हो अभी के अभी खतम कर देना बाद में सरम पहले पूरा revise कर लेंगे theory theory फिर सवाल करेंगे गलत अप्रोच है साथ साथ में आपको करना चाहिए है ठीक है? चले? तो अगली बार हम नया chapter शुरू करेंगे जिसको हम oxidation reduction बोलते हैं ठीक है? oxidation reduction का revision होगा पहले एक पार्ट में oxidation फिर एक पार्ट में reduction उसके बाद carboxylic acid उसके बाद nitrogen containing compound and so on पूरा chemistry ने everyday life तक 5 माई तक revision को हम खतम कर देंगे ठीक है? जिन्होंने अभी तक Israel के channel को subscribe नहीं किया हो वो लोग definitely subscribe कर ले यार अपने दोस्तों के लिए शेयर करो बहुत मेहनत से और बहुत दिल से बना रहे है बच्चों का बहुत फाइदा भी हो रहा है ठीक है? और इस वीडियो को like करना मत भूलना हमारा motivation level दो ना एकदम उपर पहुँच जाता है रॉकेट की तरह है एकदम higher level पर पहुँच जाता है ठीक है? हमारा motivation level का electronic higher orbit में jump हो जाता है तो ये काम करना मत भूलना next बार मिलते हैं और जैसा कि हम हमेशा बोलते हैं पढ़ाई करो, प्रचंड करो मिलते हैं